Hello and welcome back to my YouTube channel the Himalayan Guru VeChain. जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे लोग इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं और ये भी समझते हैं कि इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट में पोटेंशियल है जो आपको एक अच्छा खासा मुकाम दे सकता है और यहाँ पे प्रॉफिट भी आपको मिल सकता है। करंट सिनेरियोज में बात की जाए तो VeChain ने पिछले कुछ वर्षों में अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी उस समय दिया था जब काफ़ी लोगों को Crypto के बारे में उतना नॉलेज नहीं था और उस टाइम पे जब एक ऐसा बुलरन आया था जिसमें काफ़ी सारे Altcoin जो कि Bitcoin के साथ साथ काफ़ी फले फूले थे, उसमें VeChain भी था। तो आज समझेंगे कि VeChain में ऐसा क्या है कि आपको इसमें निवेश करना चाहिए और आपको कैसे ये फायदेमंद हो सकता है। इसी की ऑफिशियल वेबसाइट VeChain डॉट ओ आर जी है। एक बहुत ही फुल फ्लेज Crypto प्रोजेक्ट है जिसमें यूज केस को लेकर बात होती है और यहाँ पर देखा जाए तो एक बहुत बड़ा यहाँ पे इकोसिस्टम्स भी क्रिएट किया गया है। इसके साथ साथ चीज़ों को नयापन लाने की भी कोशिश की गई है और रिसेंटली इन्होंने अपना यहाँ पे व्हाइट पेपर में कुछ इन्हांसमेंट और कुछ तब्दीलियाँ भी की हैं और वहीं पे अपने इस पूरे इकोसिस्टम्स के अंदर कुछ ऐसी चीज़ों को लाने की कोशिश की है कि जहाँ पर ये आपको पसंद आए, जहाँ पे इसका एक लोगों के अंदर प्रचलन बढ़े। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर की जा रही हैं क्योंकि Blockchain के नज़रिए से देखा जाए तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे यूज़ केस बनाने की कोशिश की जा रही है जहाँ पर ये कहते हैं कि हम उस पूरी SupplyChain में कहीं ना कहीं एक बड़ा चेंज लाने की बात करते हैं और वही SupplyChain के साथ साथ आप अपने बिजनेस को कैसे ग्रो दे पाएंगे ये भी VeChain ने यहाँ पे करके दिखाया है, वो भी Blockchain की मदद से। तो यहाँ पर एक बहुत बेहतर बड़े पैमाने पे इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट को लाने की कोशिश की गई है। हालांकि प्राइस की बात की जाए तो वो बहुत कम चल रहा है क्योंकि हमें लगता था कि इसके प्राइस में एक बड़ा चेंज हमें देखने को मिलेगा और ये बहुत जल्दी वन डॉलर भी टच करेगा, लेकिन वो फिजिबिलिटी अभी इतनी जल्दी नहीं हो पाई क्योंकि इसमें अभी बहुत सारी चीज़ें होनी बाकी हैं और इस Crypto प्रोजेक्ट के बारे में काफ़ी लोग जानते हैं लेकिन उस हिसाब से यहाँ पे इसको फंडिंग और इतना निवेश यहाँ पर भी हुआ नहीं है। फिर भी समझते हैं कि आने वाले समय में ये ऐसा क्या करने वाले हैं। दोस्तों VeChain यहाँ पर एक लेयर वन Blockchain के तौर पे उभर के आई है और ये भी कहते हैं कि VeChainThor blockchain is the preferred layer one blockchain for web three and enterprises. तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो लेयर वन Blockchain में जहाँ पे स्केलेबिलिटी अच्छे तरीके से काम होता है, वेब थ्री की बात होती है, टीपीएस काफ़ी अच्छा रहता है और क्योंकि यहाँ पर आपको सिक्योरिटी फीचर अच्छे मिल जाते हैं तो हाईली स्केलेबल है, जहां पर मल्टीपल एक्टिव वॉलेट एड्रेस है और यहां पर देखा जाए तो मल्टीपल ट्रांजैक्शंस भी हमें देखने को मिल जाते हैं। Scalability is intrinsically design into the platform और यही बात यहाँ बताते हैं कि हमने अपने इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट में लो कार्बन की बात कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पर एमिशंस की जो बात होती है वो काफ़ी कम रहेंगे। उसी हिसाब से दोस्तों अगर ये कहते हैं कि the 2022 carbon footprint of VeChain core network of 101 authorities node was calculated to be 4.46 T carbon to E per year, that is equivalent to almost one gasoline powered passenger vehicle driven for one year. तो इस हिसाब से यहाँ पे अपने इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट में कार्बन लेस की बात कर रहे हैं। और इसके साथ यहाँ पर व्हाइट पेपर 3.0 जो कि मार्च 2023 में इन्होंने लाया था, उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ों में नयापन लाने की कोशिश की है, जहाँ कैसे हम पूरे इकोसिस्टम्स में यहाँ पे अपने इस जो एक VeChain का जो गवर्नेंस है उसे कैसे लाएंगे, कैसे यहाँ पर एक प्रॉपर गवर्नेंस मॉडल क्रिएट किया जाएगा, जिसके साथ साथ सस्टेनेबल इकोनॉमिक मॉडल और फ्लेक्सिबल Blockchain की बात करते हैं, जहां पर आपको बहुत सारे नएपन और नए इनोवेशंस देखने को मिलेंगे। इसी पूरे Crypto के अंदर अगर देखा जाए तो डुअल Token इकोनॉमी चलती है। जैसा कि हम देख पाते हैं मोस्टली Crypto प्रोजेक्ट्स में सिंगल Token इकोनॉमी होती है, यहाँ पे डुअल Token इकोनॉमी है। और टू Token डिजाइन का मतलब यहाँ पर यह है कि यहाँ पर VeChainThor platform includes VeChain token which is VET and VTHor which is VTHO. So VET serve as a value transfer medium जो कि इसका यूटिलिटी Token है, whereas VTHO represent the underlying cost of using VeChainThor which is energy. The unique two-token design significantly helps to separate the cost of using blockchain from market speculations, a fundamental requirement for enterprise use of a platform. दूसरा यहाँ पे POA 2.0 की बात करते हैं। प्रूफ ऑफ अथॉरिटी आपको सबको पता है कि ये कंसेंसस मैकेनिज्म है, लेकिन ये प्रूफ ऑफ अथॉरिटी 2.0 क्या है? So POA 2.0 is meant to combine the strength of Nakamoto and Byzantine fault tolerance, जिसे BFT कहा जाता है, architecture, while eliminating their individual weaknesses, solving one of the great trade-offs in blockchain design, scalability versus data finality. यानी कि POA 2.0 में इन्होंने पहली बात नाकामोटो का एक स्ट्रेंथ, उसके साथ साथ BFT को साथ में लाया है, और इन्हीं दोनों की जो खामियां थी जो एक पूरे Blockchain डिजाइन में देखने को मिलता है, जो कि स्केलेबिलिटी और वर्सेस डेटा फिनैलिटी, तो यहाँ पे दो चीजों को लाने की और उन खामियों को दूर करने के लिए POA 2.0 को यहाँ इंट्रोड्यूस किया गया है। 2015 से शुरू होने वाला ये Crypto प्रोजेक्ट आज की दौर में 2024 में काफ़ी सारी चीज़ों को इसमें इंक्लूड किया गया है, जहां पर ये कहते हैं कि हम इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट में जो कोर आइडियाज है VeChain का वो है ऑनेबिलिटी, डेस्टिनेशन, इम्पैक्ट। तो यहाँ पे अगर बात की जाए तो उस पूरे इकोसिस्टम्स में इन चीज़ों को लाके कहीं ना कहीं अपना एक महत्व दिखाने की बात हो रही है। इसी के साथ दोस्तों पूरे व्हाइट पेपर पे यहाँ पे इन्होंने अपने कुछ अलग डेफिनेशंस और उसके साथ कुछ टेक्निकल जार्गन भी शो किए गए हैं, कैसे हम यहाँ पर इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट में एक ग्लोबल इन्वायरमेंट को सेव करते हुए, कार्बन एमिशंस को लो करते हुए, यूज केस को एस्टेब्लिश करते हुए एक ग्रीन जोन को कैसे हम यहाँ पे प्रोटेक्ट करते हैं और उसके साथ कैसे हम अपने जो कॉरपोरेट्स हैं उनके बिजनेस को ग्रोथ देने के साथ साथ अपने यूजर्स को फ़ायदा देने के साथ साथ अपने इन्वेस्टर्स ट्रेडर को कैसे हम यहाँ पे एक प्रॉफिट दे रहे हैं, उनकी एक लाइफ में चेंज ला के बता रहे हैं, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। और ये पूरे वाइट पेपर पर देखेंगे तो इन्हीं पूरे के साथ साथ अपने रोड मैप को भी एक्सटेंड करने की बात करते हैं, जहां पर as of now quarter one two zero two four में एक्सप्लोरर वर्जन थ्री की बात करते हैं, अदर नेटवर्क सस्टेनेबिलिटी एक्शंस की बात करते हैं, डिसेंट्रलाइज्ड फाइल स्टोरेज की बात करते हैं, लेयर टू जिसमें रोल अप, जेड के रोल अप की बात करते हैं, DAO गवर्नेंस की बात करते हैं, एल्गोटोकन्स बैक्ड स्टेबल कॉइन्स कम्युनिटी की बात करते हैं और DAO ऑपरेटिंग सिस्टम्स की बात करते हैं, जो कि 2024 के क्वार्टर वन में देखने को मिलेगा। ऐसे सस्टेनेबल इकोसिस्टम एप्लीकेशंस की बात करते हैं जिसमें DAO ecosystem smart contract library है, इकोसिस्टम एज अ सर्विस की बात करते हैं। तो दोस्तों VeChain में अगर देखा जाए तो गवर्नेंस DAO की बात होती है, वोटिंग मैकेनिज्म की बात होती है और कैसे इस पूरे Crypto कम्युनिटी के साथ जुड़ के, प्रोजेक्ट के साथ जुड़ के आप वोटिंग कर सकते हैं, आप गवर्नेंस का एक भाग बन सकते हैं। अब देखा जाए तो आने वाले समय कहते हैं कि strategic technology partners to build out the biosphere platform infrastructure. इसमें लिखते हैं कि development of the minimum viable product and pilot project की बात करते हैं which focus on educating the market. तो इस हिसाब से अपने इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट में स्टार्टिंग से लेके एंड के बीच में कैसे आप कॉर्पोरेट से लेके एक एंड यूजर तक आप हर किसी के लिए कैसे काम करते हैं, हर किसी को आप कैसे ग्रोथ दे पाएंगे और कैसे आप सबके साथ इस कम्युनिटी प्रोजेक्ट को आगे लेके जाएंगे, उसके बारे में बताया गया है। अगर दोस्तों बात की जाए इसके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल की, वो है at the rate VeChain official है। So VeChainThor is a leading enterprise grade one L one public blockchain spearheading a digital revolution from a sustainable highly scalable smart contract platform है। तो यहाँ पे इसी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे चीजें देखने को मिल जाएंगी जो कि सितंबर 2017 से चल रहा है। दोस्तों अगर इसके ऑफिशियल ट्विटर में देखा जाए तो रिसेंटली काफ़ी सारे ट्वीट भी हुए हैं जो कि पंद्रह फरवरी की हम देख पा रहे हैं। यहाँ पर उन्होंने अपने इवेंट्स के बारे में और जो यहाँ पे इनकी कम्युनिटी इंगेजमेंट्स होती हैं उसके बारे में बताया गया है। आप चाहें तो इसे फॉलो करके यहाँ पे इस पूरे Crypto प्रोजेक्ट के बारे में समझ सकते हैं। काफ़ी पुराना Crypto प्रोजेक्ट है और जहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से ये कोशिश कर रहे हैं कि अपनी कम्युनिटी को एंगेज रखा जाए और चीज़ों को उसी हिसाब से बताया जाए। अगर प्राइस की बात की जाए तो कॉइन मार्केट कैप पे VeChain is the project name, VET is the token name. Current price Indian rupees में 3.75, रिजन बाय 201.22% के हिसाब से देखा जा सकता है। मार्केट कैप वॉल्यूम में गिरावट आई है, जहां पे मार्केट कैप 8.17% के हिसाब से और वॉल्यूम पिछले 24 घंटे में 58.58% के हिसाब से गिरी है। इसके हिसाब से दोस्तों अगर इसकी टोटल सप्लाई की बात की जाए तो वो करीब करीब यहाँ पर हमें 85 बिलियन के करीब देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा है। सर्कुलेशन में देखा जाए तो वो 72 बिलियन VET token देखने को मिल जाते हैं। एक बात हमेशा याद रखना दोस्तों, किसी भी Crypto प्रोजेक्ट में अगर वो कितना ही अच्छा है, अगर उसकी टोकनॉमिक्स में सप्लाई बहुत ज़्यादा है, कहीं ना कहीं उसे प्राइस को अप लाने में, ऊपर लाने में, उसे एक सर्च लाने में टाइम लगता है और ये चीज़ हमने हमेशा देखी है। प्राइस परफॉर्मेंस की बात की जाए, ऑल टाइम हाई तीन साल पहले 23.10 गया था, ऑल टाइम लो चार साल पहले 0.1393 गया था, जो कि अभी 2014.88% के हिसाब से राइस पर है, जैसे कि आप लाइव चार्ट में से देख भी पा रहे हैं। अब इसका मतलब ये भी है कि पिछले एक महीने से यहाँ पर इसके प्राइस में सर्ज देखने को मिलता है, जो कि अच्छी बात है। अब यहाँ पर जो ये एक ग्रोथ हम इस पूरे प्राइस में देख रहे हैं, उसका मतलब ये भी है कि जिस तरीके से Crypto स्पेस में चीज़ें हो रही हैं, एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है, वहीं उसका भी यहाँ पर एक हमें इम्पैक्ट देखने को मिल जाता है, तो जो इसके प्राइस में देखने को मिलता है। करंटली मल्टीपल प्लेटफॉर्म पे, सेंट्रल एक्सचेंज पे, डेक्स पे ये लिस्ट है, आप चाहें तो इसे इजीली कहीं से भी बाय कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसी एक्सचेंज है जहाँ पे रिजर्व्स के इशू चल रहे हैं, क्योंकि इसकी लिक्विडिटी का इशूज वहाँ पे आ रहा है। हालांकि इतना लिक्विडिटी का इशूज के पास नहीं है, यहाँ पर काफ़ी अच्छा है इनके पास अभी भी उस हिसाब से सप्लाई और टोकनॉमिक्स के हिसाब से लिक्विडिटी अवेलेबल है। तो आप चाहें तो इसे बाय कर सकते हैं, लेकिन बाय करने से पहले अपनी ओर से रिसर्च करके अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लें। अब अगर बात आए कि इस पूरे साल में ये कितना ऊपर जा सकता है, इसका प्राइस तीन रुपये से लेके कहाँ तक जा सकता है, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आने वाले दो महीने में इसके प्राइस में बहुत बड़ी एक हमें उठा पटक देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं प्राइस इसमें सर्ज होगा, प्राइस बढ़ेगा और आप समझिए कि तीन रुपये से लेके कम से कम ये भी उस एक पॉइंट तक जाएगा जहां पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो पाएगा। एक स्पष्ट तरीके से प्राइस के बारे में कितना जाएगा वो बताना Crypto में थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि अब बहुत सारे ऐसे घटनाक्रम होते हैं, सोशल, इकोनॉमिक और फाइनेंशियल एस्पेक्ट देखे जाते हैं, यूज केस देखा जाता है। तो यहाँ पर VeChain के प्राइस में इजाफा तो होगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। तो दोस्तों VeChain के बारे में हल्का सा अपडेट मैंने आपको दिया। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video, have a great day ahead, bye.